नमस्कार दोस्तों आज मैं आपको अपनी इस वीडियो में हाती के बारे में कुछ बेहत अद्बुत और रोचक तथे बताऊंगा तो चलिए आरंब करते हैं हाती विशु का सबसे बड़ा जानवर होता है जो धरती पर रहता है हातीों को संसार के सबसे भारी भरकम जानवरों में भी गिना जाता है आमतोर पर एक हाती का वजन 10,000 किलों तक होता है और कुछ बहुत बड़े हातीों का वजन 32,000 किलों तक भी पाया जाता है हाती साकाहरी जानवरे और भारत और विशु के कई जंगलों में ये पाये जाते हैं वर्तमान समय में हातियों की केवल दो ही परजातिया जीवित है हातियों की पहले एक परजाती में मत्स थी जो अब विलुप्त हो चुकी है हाती सामजिक दाइरे में रहकर हम इंसानों की तरह ही लगबग जीवन निरुआ करते हैं तो चली आज जानते हैं हातियों के बारे में बहुती रोचक तथे वर्तमान समय में अब दो ही हातियों की परजातिया बची हो परंतु दुनिया में प्राप्त हुए विभिन जिवाश्मों से पता चलता है कि आज से पांच करोड साल पहले हातियों की करीब 170 परजातियां विक्सित थी यह जिवाश्म आश्ट्रेलिया और अंटार्क्टिका को छोड़ सभी महाद्विपों में पाए गए है हाती लेट कर नहीं बलकिर खड़े होकर सोते हैं हातियों में योवन वस्ता आमतोर पर 13 या 14 साल के आयू में आ जाती है हाती की सून एक परकार का वर्दान है जो उसे जिन्दा रखता है इसकी वज़े से पानी की गंद को 4-5 किलोमेटर की दूरी से भी सून लेता है हाती दिन में बहुत कम सोते हैं बस जादा से जादा 4 घंटे हाती अकसर चलना जादा पसंद करते हैं वे निरंतर खाने की तलास जारी रखते हैं हाती एकलोता जानवर है जो कि कूद नहीं सकता और जिसके चार घुटने होते हैं हाती भहुत कम फ्रिक्वेंसी पर बात करते हैं वे लगबग 10 हर्ट्स पर बात करते हैं मादा हाती हर चार साल में एक बच्चे को जरूर जनम देती है इसका गर्बकाल ओस्तन 22 महीने तक का होता है अफ्रीकी मादा हातियों का गर्बकाल 22 महीने तक का होता है अफ्रीकन हातियों के कान भारतिय हातियों से बड़े होते हैं जवान अफरीकन हाती की लंबाई 13 फिट तक बढ़ जाती है और भारते हातियों की 10 फिट तक हातियों का जनम और जिवन काल ओस्तन हम मनुश्यों की तरह 70 साल का होता है जुन्ड का नेतरतों भी बड़े उमर के नर या मादा हाती ही करती है मज़्यादा तर मादा हाती ही जुन्ड का नेतरतों करती है हाती आमतोर पर 6 किलोमेटर परती घंटा की रफ्तार से चलते हैं हाती लंबे समय तक पानी में तैर सकते हैं अगर किसी जुन्ड का एक हाती मर जाए तो सारा जुन्ड अजीब तरिये की आवाज कर गरज कर सोक मनाता है। हाती लगबग एक दिन में 120 किलो तक का भोजन खा जाते हैं। हातियों की सून्ड इतनी कमाल की होती है कि वे अपनी सून्ड से एक फर्स पर गिरा चोटा सा सिक्का भी उठा सकते हैं। मादा हाती बहुत बड़े जुन्डों में रहती हैं, जिनका नेतरतो एक बूड़ी मादा करती है। हाती की सून उपरी होट और नाक से जुड़ी हुई होती है, हाती भी मनुश्यों की तरह राइट या लेफ्ट हैंड होते हैं, हाती के दाथ उसके जीवनकाल के दोरान घट बढ़ते रहते हैं, मादा हाती नर हातियों के अपेक्षा बच्चों की देखवाल जाजा अच्छी तरह से करती है, नर हाती बारा से पंदरा साल की आयू के बीच में जुन्ड छोड देते हैं, तो दोस्तों ये थी हातियों के बारे में कुछ रोचक तथे, आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी, वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को कीजिए, मिलते हैं, नई वीडियो में बड़े इंट्रेस्टिंग टॉपिक के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद,